नमस्ते दोस्तों, जब भी हम खाना खाते हैं तो वो खाना पचता है या सडता है, ये सवाल हमें जरूर अपने आप को पूछना चाहिए, क्योंकि जब भी हम खाना खाते हैं तो ये खाना ही हमारे शरीर में ऊर्जा देने का काम करता है, हमारे ऑर्गन्स को न्यूट्रिशन देने का काम करता है और उसी के साथ-साथ हमारे स्किन, हेयर की क्वालिटी और इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। और यही खाना पचने के जगह पर अगर सड़ जाता है तो 100 बीमारियों का कारण बन जाता है। खाना अच्छे से पचने के लिए कौन से न्यूट्रिशन वाला फूड हम लेते हैं, इससे भी ज्यादा जरूरी होता है कि हम कैसे खाते हैं, कौन से समय पर खाते हैं और किस प्रकार से उसको पचाते हैं। सड़ने के बाद हमारे शरीर में क्या टॉक्सिक प्रोडक्ट्स तैयार हो सकते हैं और इसके लिए हमें क्या उपाय करना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं आज के इस वीडियो में। हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr Rupesh Amale और पिछले 12 सालों से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं नवी मुंबई में। जब भी हमारे पास कोई डाइजेशन के प्रोसेस से रिलेटेड कोई पेशेंट आता है तो हम उसकी नाड़ी परीक्षा कर लेते हैं। नाड़ी परीक्षा करने से हमें इसके बारे में पता चल जाता है कि उनके शरीर में जो भी खाना है वो पचता है या सडता है। बेसिकली जो भी बीमार व्यक्ति होता है उसके शरीर में खान-पान के प्रोसेस से रिलेटेड कोई ना कोई प्रकार का डिस्टर्बेंस होता ही होता है। और जो सवाल मैं पेशेंट्स को पूछने के बाद उनके अनुमान पर पहुंच जाता हूं कि इनके शरीर में खाना पच रहा है या सड़ रहा है, उसी के बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहला सिम्टम हमें दिखाई देता है व्हाइट कोटिंग ओवर टंग। अक्सर हम देखते हैं कि जब भी हम टंग एग्जामिनेशन करते हैं तो किसी-किसी के जबान के ऊपर व्हाइट कोटिंग हो जाती है और इसी कोटिंग के वजह से उनको खान-पान में रुचि नहीं लगती। जो भी स्वाद का वो भोजन करते हैं तो वो भोजन उनको अच्छे स्वाद का नहीं लगता। इसी के साथ-साथ बहुत सारे लोगों को हैलिटोसिस यानी मुंह से बास आना ये भी प्रॉब्लम हो जाता है, या फिर कभी-कभी जब हम बात करते हैं तो म्यूकस का जो लेयर होता है उनके दांतों के ऊपर, उनके जबान के ऊपर चिपका हुआ देखता है, दिखाई देता है। किसी किसी ने ओरल हाइजीन अच्छा मेंटेन करने के बावजूद भी उनके टंग के ऊपर, उनके टीथ के ऊपर कोटिंग या व्हाइट इनेमल की जगह पे येलोइश डिस्कलरेशन दिखाई देता है और ये सब इंडिकेट करता है कि उनका खाना पचता नहीं तो सडता है। बेसिकली खाना जब सडता है तो वो पेट में ही सड़ना चाहिए, ये नहीं तो आपके मुंह पे भी खाना अगर अच्छी तरह से हजम नहीं हो पाता तो वो चिपका हुआ रहता है और वहां पर भी उसका सड़ने का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। जब भी हमारे डाइजेशन की प्रोसेस स्लो हो जाती है तो हमारे इंटेस्टाइन में सिक्रेट होने वाले जो जूसेस होते हैं, एंजाइम्स होते हैं, वो अच्छी मात्रा में नहीं बनते और इसका परिणाम स्वरूप हमारा खाना हजम होने की जगह पर सड़ना चालू हो जाता है और इसी वजह से ये एंजाइम्स का कोटिंग उनके ऊपर दिखाई देना चालू हो जाता है। अगर कोई कार की जो स्क्रीन होती है, कार का जो ग्लास होता है, उसको अगर हम अच्छी तरह से साफ करते हैं लेकिन साफ करने वाला कपड़ा ही अगर गंदा हो तो कांच साफ होने के बजाय और गंदा हो जाएगा। उसी तरह से अगर आपके डाइजेस्टिव प्रोसेस ही डिस्टर्बेंस में हो तो आपका खाना पचने की जगह पर सड़ना चालू हो जाता है और इसी का नतीजा दिखाई देता है व्हाइट कोटिंग ओवर टंग। खाना सड़ने का दूसरा सिम्टम होता है बेसिकली हाइपर एसिडिटी।
जब भी हम खाना खाते हैं तो वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट अगर होता है तो हमारे शरीर में जितना भी एसिड था वो पूरी तरह से न्यूट्रलाइज हो जाता है। लेकिन आपके शरीर में खाना पचने की जगह पर अगर सड़ जाता है तो हाइपर एसिडिटी वाली कंडीशन प्रोड्यूस हो जाती है, जिसमें कि ज्यादा मात्रा में एसिड का सिक्रेशन हो जाता है और उसी वजह से वो हमारे फूड पाइप तक चला आ जाता है। इसी वजह से किसी किसी लोगों में स्पाइसी और इरक्टेशन होना, बर्पिंग आ जाना, पेट में दर्द हो जाना, पेट फूल जाना, इसी के साथ पेट में जलन हो जाना, ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं। अक्सर दोपहर के खाने के बाद अगर आपको शाम को पेट में जलन हो जाती है, सरदर्द हो जाता है, तो आपका खाना अच्छी तरह से हजम नहीं हो पा रहा है और इसी वजह से आपके शरीर में हाइपर एसिडिटी जैसी कंडीशन प्रोड्यूस हो जाती है। इसमें तीसरा सिम्टम होता है एब्डोमिनल गैसेस। जब भी कोई फूड आइटम सड़ता है तो उसके वजह से फाउल स्मेल तैयार होना ये बहुत ही कॉमन बात है। मीथेन जैसा गैस तैयार होने के वजह से टिपिकली इसको फाउल स्मेल आता है। ऐसा ही मीथेन गैस अगर हमारे पेट में भी खाना अगर सड़ जाता है तो उसके वजह से बनता है और इसी वजह से हमारे पेट में फूला फूला जैसे लगता है। पेट में आफरापन हो जाना, पेट में दर्द हो जाना, पेट फूला जैसे लगना, पेट गुब्बारे जैसे फूल जाना, या फिर आपको फाउल स्मेल वाले गैसेस पार्ट के द्वारा बाहर निकला, ये सारे प्रॉब्लम्स आपको एब्डोमिनल गैसेस के वजह से होते हैं। अगर आपका खाना पचता है, अच्छे से पचता है, तो डाइजेशन के प्रोसेस में गैस बनना बहुत ही स्वाभाविक घटना है। लेकिन ये गैस अगर नॉर्मल मात्रा में बन जाती है और इजीली हमारे शरीर में डाइजेस्ट भी हो जाती है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन ये गैसेस अगर ज्यादा मात्रा में बन जाते हैं और अनवांटेड टाइम पर बाहर आ जाते हैं तो वो बहुत ही ऑकवर्ड सिचुएशन प्रोड्यूस करते हैं। जब भी खाना हमारे शरीर में अच्छी तरह से डाइजेस्ट नहीं हो पाता तो वो इंटेस्टाइन्स के लेयर में पड़ा हुआ रहता है, घंटों तक, दिनों तक वो पड़ा रहने के वजह से वहां पर अनहेल्दी बैक्टीरियाज ग्रो करते हैं और जैसे ये बैक्टीरियाज ग्रो करते हैं तो उस खाने को कंपोज, डीकंपोज करने का काम करते हैं, जिस वजह से खाना सड़ने लगता है। इसी वजह से खाना सड़ने के वजह से हमारे इंटेस्टाइन में गैसेस बनना चालू हो जाते हैं, इंटरनल प्रेशर, एब्डोमिनल प्रेशर बढ़ते हुए दिखाई देता है और हमें ऊपर से और कुछ खाने की इच्छा नहीं हो पाती और इसी वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमें दिखाई देते हैं, बहुत सारे बीमारियां इसी एब्डोमिनल गैसेस के वजह से हो सकती है। इसमें चौथा लक्षण होता है स्लीप क्वालिटी। अगर हमने भरपेट अच्छा वाला भोजन कर देते हैं और उसके बाद वो अच्छी तरह से डाइजेस्ट भी हो जाता है तो हमें बहुत ही प्यारी नींद आ जाती है। लेकिन यही खाना पचने की जगह पर जब सड़ने की प्रोसेस में चालू हो जाता है तो डेफिनेटली आपकी स्लीप की क्वालिटी को वो डिस्टर्ब कर देता है।
नींद में अगर आपको पेट में दर्द हो जाता है, नींद में अगर आपको पेट में जो गुड़गुड़ाहट है वो महसूस होते हुए दिखाई देती है, नींद में ही अगर आपको पेट में गैसेस बनना चालू हो जाते हैं, नींद से उठने के बाद तुरंत अगर आपको लैट्रिन लग जाती है, जो भी अनकंट्रोल सिचुएशन पे हो या अनकंट्रोल कंडीशन पे हो, रात को सोते समय अगर आपको फाउल स्मेल वाले गैसेस निकलते होंगे तो ये डेफिनेटली ये आपकी स्लीप की क्वालिटी को डिस्टर्ब कर सकते हैं। खाना अगर पचने की जगह पर सड़ जाता है तो बेसिकली हमारी रात की जो पूरी नींद होती है वो अच्छी तरह से नहीं हो पाती और रात की नींद अच्छी ना होने की वजह से अगेन डाइजेशन का प्रोसेस और भी डिस्टर्ब हो जाता है, एंजाइम्स और डिस्टर्ब हो जाते हैं और इसी वजह से हमारे शरीर में लेप्टिन का लेवल, इंसुलिन का लेवल और बाकी भी सारे हार्मोन्स का लेवल डिस्टर्ब हो जाता है। हमने देखा है कि बेसिकली बहुत सारे स्लीप डिप्राइव्ड जो पेशेंट होते हैं, यानी कि नाइट ड्यूटी करने वाले पेशेंट होते हैं, इनके शरीर में भी पचने की जगह पर खाना सड़ने का प्रोसेस जल्दी स्टार्ट हो जाता है। और इसमें पांचवा साइन होता है ऑटोइम्यून डिसीज। अगर आपको अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम हो, अगर आपको हार्मोनल डिस्टर्बेंस हो जिस वजह से पीसीओडी जैसे प्रॉब्लम हो, इनफर्टिलिटी हो, या फिर आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रॉन्स डिसीज जैसी प्रॉब्लम हो, तो ये सब प्रॉब्लम्स के पीछे किसी ना किसी लेवल पर आपका सड़ता हुआ खाना ही रिस्पॉन्सिबल होता है। बेसिकली जब भी हमारे पेट में खाना पचने के जगह पर वो सड़ जाता है तो हमारे शरीर में न्यूट्रिएंट्स ऑप्टिमम लेवल तक एब्जॉर्ब नहीं हो पाते। ये जो खाना होता है वो घंटों तक, दिनों तक हमारे इंटेस्टाइन में, Small और लार्ज इंटेस्टाइन में पड़ा हुआ रहता है, जिस वजह से न्यूट्रिशन का लेवल, भले ही हम न्यूट्रिटिव खाना खाते ही है, लेकिन उससे एब्जॉर्प्शन अच्छी तरह से ना होने की वजह से ऑर्गन्स को वो न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, ऑर्गन्स को वो पोषण नहीं मिल पाता, जिस वजह से हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी होती है वो डिस्टर्ब होने लगती है। और इसी बिगड़ी हुई इम्यूनिटी के वजह से अगर हमारे पेट के ऊपर कुछ बीमारियां बनती है तो उसी वजह से अल्सरेटिव कोलाइटिस या क्रॉन्स डिसीज जैसी प्रॉब्लम्स होती है। अगर जॉइंट्स के ऊपर बिगड़ी हुई इम्यूनिटी अटैक करती है तो उसी वजह से अर्थराइटिस जैसे प्रॉब्लम होते हैं। और इसी बिगड़ी हुई इम्यूनिटी के वजह से अगर हमारे स्किन के ऊपर प्रॉब्लम्स होते हैं तो उससे हमें सोराइसिस, विटिलिगो, लाइकन प्लानस जैसे प्रॉब्लम होते हैं। तो चाहे शरीर का कोई भी प्रॉब्लम आप ले लो, उससे के लिए बिगड़ा हुआ डाइजेस्टिव सिस्टम कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल जरूर होता है। तो आपको भी अगर इन पांचों सिम्टम्स में से एक भी सिम्टम अगर प्रेजेंट होगा तो आप समझ लीजिए कि आपके शरीर में जो भी खाना जा रहा है वो पचने की जगह पर सड़ने का काम हो रहा है और इसी सड़ने की वजह से बहुत सारी बीमारियां आपको अभी हो चुकी है या होने वाली होंगी। तो इन प्रोसेस को हमें स्टॉप कैसे करना चाहिए, खाना सड़ने से कैसे बचाना चाहिए और डाइजेशन की प्रोसेस को कैसे इंप्रूव करना चाहिए, इसके लिए तीन उपाय। सबसे पहला उपाय, आप खाने का टाइमिंग फिक्स कीजिए।
आपका जो ब्रेकफास्ट होता है वो साढ़े आठ से साढ़े नौ के बीच में हो जाना चाहिए, आपका लंच 1:30 टू 2:30 के बीच में हो जाना चाहिए और आपका डिनर 9:30 टू 10:30 के बीच में हो जाना चाहिए। ये टाइमिंग थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो सकते हैं डिपेंडिंग आप किस लोकेशन पे रहते हो, डिपेंडिंग आपका कौन सा ऑक्यूपेशन है और डिपेंड्स आपका मेंटल स्ट्रेस कैसा है, उसके अनुसार आप इसमें थोड़े बहुत मॉडिफिकेशन करते हो तो भी चलेगा, लेकिन दिन में दो समय ऐसे होने चाहिए कि जिस टाइम पर आपको बहुत अच्छी सी भूख लगती है और उसी टाइम पे अगर आप खाते हो तो खाना सड़ने की जगह पर पचने का प्रोसेस बहुत इजीली हो जाता है। इसमें दूसरा उपाय है Small पोर्शन साइज। जब भी हम खाना खाते हैं तो बहुत अच्छी तरह से भरपेट खाना खाते हैं। रोटी, सब्जी, दाल, राइस, सलाद सब हम खाने की कोशिश करते हैं और हमें पता होता है कि हमारे पेट में जो भी खाना जाता है वो अच्छी तरह से पचता नहीं, वो सड़ता है, फिर भी हम फुल क्वांटिटी में वो पोर्शन साइज लेते हैं। तो इसीलिए आपको Small पोर्शन साइज लेना चाहिए। जितना ही, इतना ही खाना आप लीजिए जितना आप आसानी से डाइजेस्ट कर सकते हो। तो आयुर्वेद में इसके बारे में बहुत ही अच्छा वर्णन किया है। इसी को कहा जाता है अभ्यवरण शक्ति और जरण शक्ति। अभ्यवरण शक्ति यानी वो ताकत कि जितना खाना हम खा सकते हैं, कितना खाना हम खा सकते हैं, उसी को कहा जाता है अभ्यवरण शक्ति। और जरण शक्ति यानी वो शक्ति कि कितना खाना हम पचा सकते हैं। देखो दोस्तों, खाने के लिए तो आप 5-6 रोटियां भी खा सकते हो, लेकिन डाइजेस्ट कितने कर सकते हो? खाने के लिए तो आप कितने भी सारे फूड आइटम्स खा सकते हो, लेकिन डाइजेस्ट कितने कर सकते हो? तो एक हर इंडिविजुअल को खुद को पता ही होता है तो कि वो कितना खाना अच्छे से डाइजेस्ट कर सकते हैं, और उसी के अनुसार ही आपके जरण शक्ति के अनुसार ही आपका पोर्शन का साइज आपको डिसाइड करना है और उसी हिसाब से आपको खाना खाना चाहिए। और इसमें तीसरा उपाय टैबलेट गैसेस। कितना भी कोशिश हम कर ले और फिर भी अगर आपका खाना अच्छी तरह से डाइजेस्ट नहीं होता, वो पेट में सड़ता ही है, तो ऐसे समय पर हमें आयुर्वेद को अपनाना चाहिए। आयुर्वेद में बताए हुए कुछ नुस्खे हैं, अगर उनको अगर हम अच्छी तरह से इस्तेमाल करते हैं तो हमारे शरीर की डाइजेशन की जो प्रोसेस होती है वो अच्छी तरह से होती है। इसमें टू लेवल पर हमें टारगेट करना चाहिए। जो खाना अभी पड़ा है, अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हुआ है, जो सड़ रहा है उसको डाइजेस्ट करना है, और उसके साथ साथ जो ऊपर से हम नया भोजन करने वाले हैं वो डाइजेस्ट होने के लिए हमारी पाचन शक्ति को इंप्रूव कर दिया जाए। और इसी के लिए पिपली, पिपली मूल, चव्य, चित्रक और नागर, ये वनस्पतियां कुछ ऐसी होती है कि इनमें दीपन पाचन वाला प्रभाव होता है। आयुर्वेद में दीपन पाचन का मतलब होता है कि अग्नि को बढ़ाना और इसके साथ साथ पुराना लिया हुआ खाना को अच्छी तरह से पाचन करना, इसी को कहा जाता है दीपन पाचन। तो दीपन पाचन वाले अगर हर्ब्स हम अच्छी मात्रा में खाने से पहले या खाने के बाद भी लेते हैं तो ये खाने को सड़ाते नहीं, या फिर सड़ता हुए खाने को भी अच्छी तरह से डाइजेस्ट करते हैं और रेचन के द्वारा शरीर से बाहर निकाल देते हैं।
जब भी हमारे इंटेस्टाइन अच्छी तरह से फ्रेश हो जाते हैं, वहां पर कोई भी प्रकार के फूड पार्टिकल स्टैग्नेंट नहीं होते, तो खाना सड़ता नहीं है और उससे आने वाले प्रॉब्लम्स भी उत्पन्न नहीं हो पाते। तो पिपली, पिपली मूल, चव्य, चित्रक, नागर के कॉम्बिनेशन से बनाई हुई ये टैबलेट गैसेस अगर आप डेफिनेटली इस्तेमाल करते हो तो आपके पेट में पाचन से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हो गए वो दूर हो सकते हैं। अगर आपको व्हाइट कोटिंग है, अगर आपके पेट में गैसेस ज्यादा बन जाते हैं, अगर आपको एसिडिटी जैसी प्रॉब्लम है, अगर आपको कोई भी प्रकार का ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है और उसके पीछे का रीजन आपकी बिगड़ी हुई डाइजेशन सिस्टम है, या फिर आपकी स्लीप क्वालिटी अगर इम्प्रॉपर है और उसके लिए भी कारण अगर आपका डाइजेशन है, तो डेफिनेटली आपको टैबलेट गैसेस का एक बार प्रयोग जरूर करना चाहिए। पिपली, पिपली मूल, चव्य, चित्रक और नागर पंचकोल की बनाई हुई ये जो गोलियां होती है, इनको हमें सुबह के नाश्ते के बाद एक, दोपहर के खाने के बाद एक और रात को खाने के बाद एक गुनगुने पानी के साथ अगर हम लेते हैं तो डेफिनेटली इसका वंडरफुल रिजल्ट हमारे शरीर पर दिखाई देता है। जैसे ही पिपली और पिपली मूल वाले कंटेंट हमारे पेट में चले जाते हैं तो वो लीवर को स्टिमुलेशन देने वाला काम करता है। चव्य एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग दीपन मेडिसिन होता है और नागर जो होता है, जो पेट में पड़ा हुआ पुराना जो खाना रहेगा, जो फूड पार्टिकल्स रहेंगे, उनको डाइजेस्ट करके बाहर निकालने का काम करता है। तो एक प्रकार से कंप्लीट गट डिटॉक्सिफायर के नाम से हम जान सकते हैं टैबलेट गैसेस को। टैबलेट गैसेस अगर आपको प्राप्त करना होगा तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया ही है। अगर आपको भी इसी वीडियो से रिलेटेड किसी भी प्रकार की शंका होगी, कुछ पूछना चाहते हो तो मुझे कमेंट कर कमेंट में जरूर पूछ सकते हो। ऐसा ही हमारा पेज इंस्टाग्राम पर भी है, DrAmaleRupesh नाम से, आप वहां पर भी मुझे फॉलो कर सकते हो। ऐसे ही नॉलेजेबल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन दबाना मत भूलिए। निरोगी सेहत का वादा करता है Durva Ayurveda. मिलते हैं ऐसे ही नॉलेजेबल और इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.